जब भी कभी आप फ्रूट्स खरीदने जाते हैं तो फल की दुकान पर सेव संतरों जैसे फलों पर लगे स्टिकर्स पर आपकी नज़र ज़रूर पड़ी होगी। लेकिन क्या आप इन स्टिकर्स का मतलब जानते हैं? सौ में से निन्यानवे लोग इन स्टिकर्स का असली मतलब से बिल्कुल अनजान हैं। ज़्यादातर लोग इसे देखकर प्रीमियम क्वालिटी और इंपोर्टेड समझते हैं और फल बेचने वाले भी इस मानसिकता का जमकर फायदा उठाते हैं और उनसे महंगी रकम वसूलते हैं। लेकिन सच तो यह है कि इन स्टिकर्स का न तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट से कोई लेना देना है और ना ही फलों की कीमत से, बल्कि यह सीधे तौर पर आपकी सेहत से जुड़ा है। दरअसल ये स्टिकर्स तीन प्रकार के होते हैं और तीनों का मतलब अलग-अलग है, जिसे हमें ध्यान से समझने की जरूरत है। इन स्टिकर्स का कोड तीन अंक यानी चार, आठ और नौ से शुरू होता है, जो फ्रूट्स की गुणवत्ता यानी क्वालिटी इंडिकेट करते हैं। अगर आपको सेब या संतरे पर चार अंकों का स्टिकर दिखे जिसकी शुरुआत भी चार से हो तो बिल्कुल सावधान हो जाइए। ऐसे फल सस्ते तो मिलेंगे, लेकिन इनका नुकसान सेहत के लिए ज़्यादा है, क्योंकि इनका उत्पादन कीटनाशक और केमिकल से हुआ है। स्टिकर्स की दूसरी कैटेगरी जिसमें पांच डिजिट होते हैं लेकिन नंबर की शुरुआत आठ से होती है, जैसे आठ चार पाँच एक तीन, आठ छः पाँच चार दो इत्यादि। इसका मतलब ये हुआ कि फल जेनेटिकली मॉडिफाइड है, यानी फल प्राकृतिक नहीं है बल्कि लैब में विकसित किया गया है। इन फलों की कीमत चार डिजिट यानी कीटनाशक व केमिकल से ज़्यादा होती है, लेकिन इनका भी सेहत नुकसान है। स्टिकर्स की तीसरी और सबसे बेस्ट क्वालिटी है पांच अंक वाले और इनकी शुरुआत नौ से होती है, जैसे नौ तीन पाँच दो चार, नौ पाँच तीन आठ दो इत्यादि। और इसका मतलब है कि ऐसे फलों को बिल्कुल ऑर्गेनिक यानी प्राकृतिक तरीके से उत्पादन किया गया है। जाहिर है इनकी कीमत भी सबसे ज़्यादा होगी, लेकिन सेहत के लिए यही सबसे अच्छे होते हैं।